नमस्कार आदा दोस्तों हिंदो इसमें आपका स्वागत है मैं हूँ इक्राम बात करते हैं दिल्ली दंगो से जुड़ा एक नय अपडेट सामने आया है मैं लगतार खबरे कर रहा हूँ कभी कभी ऐसा होता है कि जिस दिन अपडेट नहीं आता तो मैं भी अप लोगों के सामने अब नहीं आपाता हूँ क्योंकि अब और बहुत सारे हमारे साथी सीनियर जनरलिस्ट जिसमें वरिष्ट पत्रकार अनीस जी हैं और हमारे सीनियर पत्रकार एक और अशोक वान केड़ी जाना बना चेहरा हैं टीव पर आपने लगतार देखते हैं वो अपनी रिपोर्ट लेकर आते हैं एडवोकेट महमूद प्राचा, एडवोकेट जैड़के फैजन सर, रविंदर सर और हमारे साथी शीवम राजा ये आपके सामने लगतार न्यूस कर रहे हैं तो बहुत सारे न्यूस लगतार आप लोगों को मिल रही हैं, तो मेरी आप से सिर्फ इतनी रिक्वास्ट है, पूरी खबर और आज का जो दिल्ली दंगे का एहम अपडेट आपके सामने लेकर आया हूँ, जैसे कि आप थमनेल लेकर कुछ-कुछ समझ गए होगे, उस पर जाने से पहले अपील यह है कि चैनल को जादा से जादा सब्सक्राइब जूर्ब करें, अपने दोस्तों को बताए, शेर करें आपसमें, और हमारा यह चैनल नोन प्रोफिट चैनल है, हमारी कोई एक्स्रा इंडिंग नहीं है, तो अगर आपको लगता है कि हम अच्छा काम कर रही है और यह टीम, लगतार जो काम कर रही है और इसको आगे बढ़ना चाहिए, तो डिस्क्रिप्रिशन में एक लिंक है, यह आप डिस्प्ले पर जो नमबर देख रहे हैं, उससे आप हिंद वो इसकी help कर सकते हैं, मदद कर सकते हैं, तो अब चलते हैं एक बड़े कुछ निताओं ने, जिनके बयान बाजी से, वो मामले ने तूल पकड़ा और दिल्ली, यहनि कि पूरवर्तर दिल्ली का जो हिस्सा था, जिसमें बजन पुरा, मुस्तावाद, शिव वियार, चांद बाग, जाफराबाद, यह सारे उसकी चपेट में आया है, और 53 लोगों से जाधा की मोत हो गई, लगातार खबरे कर रहा हूँ, पिछले 2-3 महीने से, 3 महीने से, 4 महीने से, और Ground Zero पर भी जाकर आप लोगों खबर किये हैं, पिछले आप जाकर हमारी कैटेगरी में देख सकते हैं, क्योंकि अबढ़ी लोगडाउन चलना है, तो भाद जाने में ज जाधा प्रेशान ही है, लेकिन लगातार अपडेट आप लोगों के सामने आ रहे हैं, देखें पिछले अपडेट में मैंने आपको बताया था है कि दिल्ली दंगों में बहुत सारे बैसे लोग गिरफतार किये जा रहे हैं, जो नोन मुसलिम हैं, क्योंकि पहले आरोप रहा था दिल्ली पुलिस पर, कि पुलिस जो है, एक तरफा कारवाई कर रही है, यह हमने नहीं लगा था, बहुत सारे सांसदों की, ओनलाइन भी प्रैस कॉन्फरेंस होई थी, जिन्होंने आरोप लगा था, बहुत सारे सोचल अक्टिविस्ट की, जिन्होंने आरोप लग जिन पर UAE पे कानून लगाया गया था, जेल गए हैं और अब पिछले एक महिने से आपने देखा होगी दिल्ली दंगों में पुलिस की जो कारवाई थी अचानक परिवर्तन देखने को मिला पहले पाँच लोग गिरफतार के गई एक मुस्लिम महिला की मौत के इलजाम में उसके बाद सोना लोग जो आरसिस से जुड़े हुए थे उसके बाद दिल्ली दंगों में जिसका बयान सबसादा भरकाव माना जा रहा था कपिल मिश्रा दो लोगों ने उस पर फायर दज कराई जो कड़कड़ुमा कोड़ द्वारा होई हलागी पुलिस में हल्फ नामा दिया कि उसने कोई ऐसा बयान दिया ही नहीं था उसके अलावा तमाम गिरफतारी लगाता चल रही है बाज़पा के एक मंत्री का भी नाम आया था तो इस सारी चीज़े जब होई तो एक परक्स था वो बड़ा बेचेन हुआ आप जाके कि अब तो हिंदू की गरफतारी हो रही है तो उसमें अपील लगा दी जो आज का बड़ा एहम उद्द है उसमें अपील लगाई तो दिल्ली पुलिस के जो स्पेशल कमिस्नर है उन्हेंने आदेस दिया कि हिंदों की गरफतारी हो रही है थोड़ा ध्यान रखे एहतियात बड़ते ऐसा ना हो समाज दूसा समुदाए नाराज हो जाए उसमें रोस फैल जाए तो थोड़ा ध्यान रखे क्योंकि जो परतिनीदी है आसपास के उनका ये कहना है कि हिंदों की गरफतारी हो रही है और बिना किसी जाच परताल के हो रही है जब एक तरफा कारवाई चल रही थी जैसे लोगों कहना तब ये लोग कहां थे अभी जो पुलिस कारवाई कर रही है वो भी सबूतों के उस पर ही कर रही है आधार पर कर रही है जो गिरफतारी हो रही है जिनकी फुटेज आ रही है या जो भी सबूत जहां से हाथ लग रहा है पुलिस के आधार पर गिरफतारी कर रही है कि आप जो हैं हिंदों की गिरफतारी पर थोड़ा थियात बरते क्या का है वहां मैं आपको पढ़के बताता हूँ विशेश CP ये ज़्यादा ध्यान रखेगा अपराद और आर्थिक अपराद शाका परवीम रंजन द्वारा आठ तारी को एक जिस्पन के साइन थे उन्होंने उत्तर पुर्वी दिल्ली दंगों के और खजोरी खास शेतर में कुछ हिंदू युआउगों जिसने दंगे की मामले में गिरफतारी चल रही थी उनके लिए एक आदेश दिया उन्हें ने कहा कि खूफिया इन्पूट का हवाला दे गया और कहा है कि समुधाय के परतिमी दे आरोप लगा रहे हैं कि गिरफतारिया बिना सबूत के की गई है जैसे मैं बता रहा हूँ लेकिन अभी जो उन्हें लिए लिए लिखा है उसके आदार पर मैं बताता हूँ आपको यहां तक की कुछ इस तरह की गिरफतारिया कुछ निजी कारणों से की जा रही है उनका यह आरोप है जिन लोगों ने उनसे शिकात किया है इसमें यह भी कहा गया है कि दो मुस्लिम पुरशों का भी नाम है और उस छेतर में दंगों और सीवे विरोध के अदोरान जो मुस्लिम योकों ने भी जुट जाए और उनके खिलाब कथी तोर पर पुलिस ने कोई कारवाई नहीं किये इस वज़े से हिंदू समुधा के बीच नाराजगी है इस आदेश में यह भी कहा है कि किसी भी वक्ति को गिराफ़तार करते हैं उचित देखबाल और साउधानी बरती जाए परत्यक्ष और तक्नीकी साहिता सहीत सभी सबूतों को ठीक से विशलेशन किया जाए जे सारी चीज़े इसमें कही गई है इसके लावब गिराफ़तारिया पर्या सभूतों द्वारा समर्थी थाओं तो गिरफ़तारी कि जाए किसी भी मामले में कोई मन्मानी गिरफ़तारी नहीं की जानी चाहिए और सभी सभूपतों पर विशेश, पीपी, सरकारी अपविजयक के साथ चर्चा होनी चाहिए इस आदेश में एक चीज़ और कही गई है परिवेक्षे, अधिकारी, एसीपी, डिसीपी, एसाइटी और इसके अलावा सीपी और आयो जाच अधिकारी को उपित परिके से मालकुदर्शन करें यानि कि इन सबसे जाच परताले, सला ले, इनके साथ डिसकस करें मश्वार ले, सबूतों का अच्छी तरसे चेक करें, तकनीकी तोर पर सब कुछ चेक करें उसके बाद जाके हिंदू लोगों के गिरफतारी अगर हो सके, तो करें क्योंकि इस से दूसरे समाधियों में रोज फैल लाए जब सारनपूर के सांसाथ फजलु रह्मान ने आरूप लगा था कि चार अजार से जदा गिरफतारी की हैं मुसल्मानों की तब जब वहां रोज फैल लाए था, तब किसी ने शिकायक नहीं की बहुत सारे लोगों ने की है, लेकिन सुन ही नहीं ना कोई आदेश दे रहा है, गिरफतारी चलती रही ऐसा मैं नहीं गयारूं, आप लोगों के सामने पिछले तीन महीने में सारी चीज़े होई हैं, लेकिन अब जैसे ही एक महीने के अंदर कारवाई तेज होई, क्योंकि जो ओर लोग थे, जिन्होंने दंगा बढ़का आया था, जिन्होंने लोगों के घर जलाय थे, दुकाने लूटी थी, अब जो उनकी चपेट माने लगे तो परती नहीं दे, अपना आपको तता के तित क्या रहे हैं, ये पहुँच गए, स्पेशल सेल के पास उन्होंने आदेश महां से जारी कर दिया, लेकिन देखते हैं, दिल्ली पुलिस पर इसका क्या असर परता है, ये जो दबाव उपर से डाला जा रहा है न, ये देखना है कि ये कितना कारगर साबित होगा उनके लिए, क्या आप दिल्ली पुलिस जो कारवाई कर रही है, उस पर डटी रहेगी, साथी आप लोग जवाब दीजिए, ये जो लोग आए हैं अब, कहरें कि इस गिरफ्तारिया जो किर जा रही है, मनमानी तरीके से किर जा रही है, इनकी बात में कितना दम है, और स्पेशल सेल के जो कमिशनर है, उन्होंने जो ये ओडर जारी कर दिया, इस पर आप लोगा क्या कहना, राय जानना चाहता हूं, कमेट कीजिएगा, खबर को जादा से जादा शेयर कीजिएगा, और दिल्ली दंगों से जुड़ी तमाम खबरे और अपडेट देखने के लिए, हमारी हिंद वोइस की कैटेगरी दिल्ली राइस ट्वेंट्यू में आप जाकर देख सकते हैं, इसके लावा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और देखते रहे हैं हिंद वोइस.